The making of a scientist chapter हम पढ़ चुके हैं। इस चैप्टर में हमने देखा कि किस तरह से एब्राइट रिचर्ड एक Scientist बनते हैं। अगर वो आपने चैप्टर नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप वो पूरा चैप्टर देख सकते हैं। तो इस वीडियो में हम the making of a scientist, आपकी जो बुक है footprints without feet, उस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स करने वाले हैं। सो मेक श्योर कि आपका चैप्टर पढ़ा हुआ होना चाहिए, अदरवाइज हम यहाँ पर रिवीजन भी करते जाएंगे। तो अभी जाइए पहले चैप्टर देख लीजिए और फिर हम इस वीडियो पर आते हैं। अगर आप चैप्टर देख चुके हैं तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WS Cube E School. So इस चैनल पर आपको मैथ्स, English, साइंस सारे सब्जेक्ट्स के स्कूल में है। अगर आप, अ, क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ तक की सारे कोर्सेज आपको इसी चैनल पर मिलते हैं। सो मेक श्योर आप चैनल को SCRIBE कर लें। तो पहले SCRIBE कर लो फिर वीडियो देखते हैं, ठीक है। सो आई होप SCRIBE कर लिया होगा। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा the making of a scientist, जो कि बहुत ही अच्छा चैप्टर था, बहुत ही इंस्पिरेशनल चैप्टर था। तो उसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, how did a book became a turning point in Richard Ebright's life. यहाँ पर बेसिकली पूछा जा रहा है कि एक किताब ने क्या चेंजेस लेकर आई रिचर्ड एब्राइट की लाइफ में, या फिर कह सकते हैं कि कैसे एक बुक जो थी वो टर्निंग पॉइंट की, जैसे आप ये रास्ते पर जा रहे हैं और ये एक पॉइंट आता है जिससे आप जो ये इस रास्ते पर जा रहे थे आप ऐसे मुड़ जाते हैं, यानी एक टर्निंग पॉइंट, यानी बिल्कुल ही लाइफ उनकी चेंज कर दी एक बुक ने, किस तरह से कर दी। तो ये क्वेश्चन है आपका। चलिए इसका आंसर देखते हैं। सो आंसर बेसिकली बहुत ही सिंपल सा होगा इसका। वैसे तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है आंसर, लेकिन आपको लिखना क्या है, देखिए चैप्टर अच्छे से पढ़ा हुआ है ना, तो हम कोई भी आंसर दे सकते हैं, चाहे एमसीक्यू हो, ऑब्जेक्टिव हो, चाहे चैप्टर के पीछे से क्वेश्चन आए या फिर चैप्टर के बीच में से आए, हम आंसर कर सकते हैं। देखो क्या हुआ था, क्यों चेंज की एक बुक ने उनकी लाइफ। देखिए हुआ ये कि जो रिचर्ड एब्राइट थे वो एक Scientist बने आगे जाकर बहुत ही फेमस, लेकिन उनकी जो शुरुआत हुई थी, उनकी जो जर्नी शुरू हुई थी वो एक बुक से हुई थी और उस बुक का नाम था द ट्रैवल्स ऑफ मोनार्क टेन। ये एक बटरफ्लाईज के बारे में बुक थी और इसी से ही उन्होंने अपनी पहली रिसर्च करी थी। तो Scientist कैसे बनते हैं, रिसर्चर करके जब उनकी एक थ्योरी प्रूव हो जाती है तब वो Scientist बनते हैं। तो उनकी लाइफ की जो पहली रिसर्च थी उसकी इंस्पिरेशन उन्हें इस बुक से मिली थी, जो कि उनकी मदर ने उनको लाके दी थी, और यहीं से ही वो बटरफ्लाई कलेक्ट करना उन्होंने शुरू किया और यहीं से उन्हें बटरफ्लाईज में यानी बायोलॉजी में उनको इंटरेस्ट आया और इसी से ही आगे चलकर उन्होंने सेल की थ्योरी दी। ओके, सो अब देख लेते हैं कि इसको फ्रेम कैसे करेंगे। The book the travels of monarch tenth, ये बुक का नाम बिल्कुल याद रखना है, द ट्रैवल्स ऑफ मोनार्क। याद करने का तरीका देखो, मोनार्क जो है ना वो तो हमारी बटरफ्लाई का नाम था, ये हम बहुत बार देख चुके हैं। और ट्रैवल्स, ट्रैवल्स ऐसे याद रख सकते हो क्योंकि बटरफ्लाई क्या करती है, ट्रैवल करती है और उनको कलेक्ट करना था और वो कितनी दूर तक ट्रैवल करेंगे, उनके माइग्रेंट कितनी होती हैं वो, ये सारी चीजें हम देखने वाले थे। तो ट्रैवल ऑफ मोनार्क, एक जो मोनार्क थी, बटरफ्लाई थी, उसने कितना ट्रैवल किया, ये इस बुक में लिखा हुआ था। ओके, सो, ये बुक का नाम बिल्कुल याद रखना है, भूलिएगा मत। Open the world of science for Richard, कि रिचर्ड के लिए जो साइंस का वर्ल्ड था, साइंस की दुनिया थी, वो खोल दी थी इस बुक ने। After reading it he became interested in tracking the migration. Migration बोला जाता है जब आप एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते हो, दैट इज माइग्रेशन, ठीक है। सो, वो इंटरेस्टेड हो गए, और भी ज्यादा इंटरेस्टेड का मतलब है और ज्यादा क्यूरियोसिटी उनके मन में जाग गई कि ये जो बटरफ्लाई है ये किस तरह से माइग्रेशन करती हैं। तो इस बुक को पढ़ने के बाद जो बटरफ्लाईज का माइग्रेशन था उसके लिए इनकी जो क्यूरियोसिटी थी, इंटरेस्ट था, वो और भी ज्यादा बढ़ गया। This interest led to his other projects and experiments. और ये जो उनका इंटरेस्ट था ये आगे चलकर और भी उनके, उन्होंने नए प्रोजेक्ट्स बनाए, इसी थीम पर कई एक्सपेरिमेंट्स किए। Finally he became a great scientist. इसमें आप एक और भी चीज ऐड कर सकते हो, डिपेंड करता है आपके कितने मार्क्स का क्वेश्चन है। वैसे तो ये शॉर्ट ही क्वेश्चन है, लेकिन आप इसमें ऐड कर सकते हो experiments and finally he gave the theory on cells and he became a great scientist. ये भी आप ऐड कर सकते हो। ऑलराइट, सो ये बहुत ही सिंपल सा हमने आंसर किया कि कैसे एक बुक जो थी वो टर्निंग पॉइंट बनी रिचर्ड की लाइफ। ओके, चलिए आगे मूव करते हैं। How did his mother help him? Him किसकी बात हो रही है? रिचर्ड कि। रिचर्ड जो थे उनकी मदर ने उनको किस तरह से हेल्प की। तो ऑब्वियसली हम देख चुके हैं कि उनकी मदर का एक इंपॉर्टेंट रोल था। जब वो बहुत ही छोटे थे तभी उनके फादर की डेथ हो गई थी, तो उनकी मदर ने ही उनको पाला था, वो ही दोनों थे एक दूसरे के कंपेनियंस थे, तो उनकी मदर ने बहुत हेल्प की थी। देखते हैं कैसे हेल्प की थी। Richard's mother prove to be a great help. Richard की जो मदर थी वो बहुत ही बड़ी हेल्प बनी रिचर्ड के लिए। She took him on trips, वो उन्हें ट्रिप्स पर ले जाती थी and bought scientific equipments for him. वो उन्हें ट्रिप्स पर लेके जाती थी जहां से उनको क्यूरियोसिटी मिलती थी बहुत ज्यादा, और उनके लिए साइंटिफिक इक्विपमेंट्स भी खरीदती थी रिचर्ड की mother. She spent all her time in setting up challenges for him. पूरा टाइम वो सिर्फ इसी चीज में निकालती थी कि कैसे वो रिचर्ड के लिए नई नई चुनौतियां खड़ी कर सके, यानी कैसे उसे चैलेंज कर सके जिससे वो ज्यादा से ज्यादा चीजें सीखे। Okay, this helped him to learn a lot, और इस चीज ने बहुत ज्यादा हेल्प करी रिचर्ड की कुछ ना कुछ सीखने में। She presented him the book the travels of Monarch. ये बुक की हमने बात की ना अभी पहले क्वेश्चन में, और उनकी मदर ही थी जो उनके लिए बुक लेकर आई थी, जिस बुक ने उनकी लाइफ चेंज कर दी थी। The book changes Richard life forever, और इस बुक ने कंप्लीटली चेंज कर दी थी रिचर्ड की लाइफ। ओके, सो ये आपका एक आंसर होगा कि किस तरह से जो रिचर्ड की मदर थी वो हेल्पफुल साबित हुई रिचर्ड की इस पूरी जर्नी में। ओके, चलिए आगे देखते हैं। How can one become a scientist, an economist and an historian? ठीक है, यहाँ पे पूछा गया है कि एक पर्सन Scientist, Scientist, Scientist मतलब जो साइंस की फील्ड में कुछ थ्योरी देता है, कुछ रिसर्च करता है। इकोनॉमिस्ट बोला जाता है जो हमारी इकोनॉमी की फील्ड में कुछ ना कुछ रिसर्च करता है। एक हिस्टोरियन बोला जाता है जो कि हिस्ट्री की फील्ड में कोई ना कोई रिसर्च करता है, स्टडी करता है उसे।
Does it simply involve reading many books on the subject? क्या इसका मतलब ये है कि हम कैसे Scientist बन सकते हैं, कैसे इकोनॉमिस्ट बन सकते हैं, कि बहुत सारी हमें बुक्स पढ़े तो हम Scientist बन जाएंगे? Does it involve observing, thinking and doing experiments? या फिर ये, ये चीज इन्वॉल्व करता है, मतलब Scientist बनने के लिए आपको चाहिए बहुत ज्यादा ऑब्जर्विंग, ऑब्जर्व मतलब हर चीज को ऑब्जर्व करना है, छोटी-छोटी डिटेल्स को देखना अपने आसपास की, थिंकिंग बहुत ज्यादा उन चीजों पर सोचना और एक्सपेरिमेंट करने पर, ठीक है। तो ये आपसे दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, वैसे तो तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं कि Scientist आप कैसे बनते हैं, क्या सिर्फ बुक पढ़ने से आप Scientist, इकोनॉमिस्ट या हिस्टोरियन बन सकते हैं, या फिर इसमें आपको बहुत सारी चीजें करनी पड़ेंगी, जैसे ऑब्जर्व करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा। तो ऑब्वियसली हम इसका आंसर जानते हैं। ऑब्वियसली बात है कि बहुत सारी बुक्स पढ़कर आप नॉलेज गेन कर सकते हैं, लेकिन आप Scientist तभी बनेंगे जब आप पर एक्सपेरिमेंट करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे, क्यूरियोसिटी बढ़ेगी। स्टार्टिंग में हमने देखा था स्टार्टिंग के ही पेज में कि वहां पर बताया गया कि Scientist बनने की रेसिपी बताई गई थी कि Scientist कैसे बनते हो, कि इंटेलिजेंस आपके पास होनी चाहिए, क्यूरियोसिटी आपके पास होनी चाहिए, लर्निंग मतलब आप कर पाओ, लर्न कर पाओ, ये सारी चीजें आपके पास होनी चाहिए। ओके, सो देखते हैं क्वेश्चन कैसा है कि reading many books on a subject is not enough. सिर्फ एक सब्जेक्ट पर, जैसे आप हिस्टोरियन बनना चाहते हो तो सिर्फ हिस्ट्री की बुक्स पढ़ लो, इनफ नहीं है। आप इकोनॉमिक्स बनना चाहते हो तो इकोनॉमिक्स की सारी बुक्स पढ़ लो, ये भी इनफ नहीं है। उसके साथ ही आपको क्या करना पड़ेगा, वैसे ही आप साइंस की कुछ स्पेसिफिक की बुक्स पढ़ के आप सिर्फ उस सब्जेक्ट के एक्सपर्ट नहीं बन सकते। One must develop the skill of observation and thinking. एक पर्सन को क्या डेवलप करना पड़ेगा, स्किल डेवलप करना पड़ेगा ऑब्जर्वेशन का, कि वो छोटी-छोटी चीजों को देखे, ऑब्जर्व करे और उन पर सोच विचार करे, सोचे उनके बारे में। Experiments need to be done, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स उन्हें करने पड़ेंगे। One needs to have curiosity to explore and find new things. और जैसा मैंने बोला कि हमारे अंदर क्या होनी चाहिए, क्यूरियोसिटी होनी चाहिए कुछ नया ढूंढने की, तभी तो हम डिस्कवरी कर पाएंगे। अबव ऑल, और उन सबसे भी ऊपर, one must work hard and not get upset by failures, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि एक पर्सन अगर Scientist बनना चाहता है या इकोनॉमिस्ट बनना चाहता है या हिस्टोरियन बनना चाहता है या फिर किसी भी फील्ड में एक्सपर्ट बनना चाहता है तो उसे बहुत ही ज्यादा हार्डवर्क करना पड़ेगा और फेलियर से नहीं डरना पड़ेगा, ठीक है। जैसा आपने देखा कि यहाँ पर रिचर्ड को भी हमने कई बार फेल होते हुए देखा, लेकिन उन्होंने उन चीजों से हार नहीं मानी और he keep improving himself and he keep proving himself. Okay, चलिए आगे देखते हैं हमारा next question. You must read about cells and DNA in your science books. कि आपने अपनी साइंस बुक्स में सेल्स और डीएनए के बारे में पढ़ा होगा। Discuss Richard Ebright's work in the light of what you have studied. If you get an opportunity to work like Richard Ebright on projects and experiments, which field would you like to work on and why? ठीक है, ये बेसिकली एक एक्टिविटी वाला क्वेश्चन है। सो यहाँ पर आपको बोला गया है कि आपके जो आपने जरूर सेल्स डीएनए के बारे में पढ़ा होगा अपनी साइंस बुक्स में, और डेफिनेटली जब भी सेल्स और डीएनए की बात होती है तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि रिचर्ड एब्राइट की हम थ्योरी की बात ना करें। डेफिनेटली मुझे पूरा विश्वास है कि आपके जो साइंस के टीचर होंगे उन्होंने जरूर आपको जो बायोलॉजी का पार्ट आएगा सेल्स और डीएनए का, तब आपको डेफिनेटली ये चीज बताई होगी। नहीं बताई तो इस चैनल पर आपको जरूर बता दी जाएगी, ठीक है। और उसके अलावा यहाँ पर आपसे पूछा गया है, ये बेसिकली आपका, आपके लिए क्वेश्चन है कि अगर आपको रिचर्ड की तरह किसी पर्टिकुलर फील्ड में एक्सपेरिमेंट्स करने को दिया जाए या फिर एक ही पर्टिकुलर सब्जेक्ट में सीखने के लिए अगर आपको बोला जाए, देखिए जरूरी नहीं है कि सिर्फ आपको साइंस में ही आप Scientist बन सकते हो या साइंस में एक्सपर्ट बन सकते हो या फिर साइंस में ही थ्योरी दे सकते हो, आप English में भी, लिटरेचर में भी आप एक्सपर्ट बन सकते हो, राइट। सो ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ साइंस ही फील्ड हो गई, किस फील्ड में आप काम करना चाहोगे ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। एक्टिविटी वाला क्वेश्चन है, इस तरह के जो क्वेश्चंस हैं वो बहुत ही कम आते हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी मैंने आपके लिए एक आंसर लिखा है जिससे आपको पता हो कि क्या-क्या हमें लिखना है, आपकी राइटिंग इंप्रूव हो, right. DNA carry the blueprint of life and heredity. Definitely DNA क्या कैरी करते हैं? हमारी लाइफ और हमारी हेरिडिटी, जो हमारे पेरेंट्स से कैरेक्टर्स, कई बार आपने देखा होगा ना, बिल्कुल कई बार क्या हमेशा ही आपने देखा होगा कि आपके पेरेंट्स की शक्ल आपसे मिलती है, राइट, कलर आपके जैसा होता है, हाइट आपके जैसी होती है, तो वो हेरिडिटी से पास होती हैं चीजें। तो जो हमारी लाइफ, हमारी हेरिडिटी का जो ब्लूप्रिंट है यानी जो बेस है, वो कौन कैरी करता है? DNA. They pass information from one generation to other. एक दूस-, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन जो इंफॉर्मेशन है, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो पास करता है कौन? डीएनए। क्योंकि हमारा जो सेल होता है, जब हम पैदा भी नहीं होते तो हमारा जो सेल बनता है वो क्या होता है बेसिकली, जो हमारा एग होता है, क्योंकि हम एग बनता है मदर के, अ, वूम में और उसी से ही बर्थ होता है, तो जो सेल होता है उसके अंदर डीएनए होता है। Okay, if I get an opportunity to work like Richard Ebright, अगर मुझे रिचर्ड एब्राइट की तरह काम करने को मिले, एक्सपेरिमेंट्स करने को मिले, I would choose to study about diseases. मैं बीमारियों के बारे में पढ़ना चाहूंगा। जैसे कि आपको पता है कितना ज्यादा कोविड जो है फैल रहा है, प्लीज सेफ रहिए, अपने घरों में रहिए एंड अपना ध्यान रखिए बेसिकली, अपनी फैमिली का भी। तो यहाँ पर बोला गया है कि I would choose to study about diseases. आप इसको डिजीजेस को किसी भी चीज से रिप्लेस कर सकते हैं। By studying the DNA I may find ways and means to cure many illness, ठीक है। तो यहाँ पे बोला, मतलब जैसे मैंने ये आपके लिए लिखा है, आप इसको चेंज कर सकते हैं कि मैं ऐसे मतलब डीएनए को प-, पढ़ के और मैं बहुत सारी जो डिजीजेस हैं उनका क्योर मैं निकाल सकूं। बाकी आप कोई भी यहाँ पर चीज डाल सकते हैं इस डिजीजेस की जगह कि आप हिस्ट्री के बारे में पढ़ना चाहते हैं, आप एक्सप्लोर करना चाहते हैं कि हिस्ट्री में क्या हुआ, या फिर आप इकोनॉमिक्स के बारे में पढ़ना चाहते हैं कि हमारी कंट्री के इन्फ्लेशन को कैसे रोकें, तो आप कुछ भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो। ओके, ये एक्टिविटी वाला क्वेश्चन है। चलिए अब देख लेते हैं, हमारा ये एक क्वेश्चन है जो हमारा थोड़ा सा लॉन्ग टाइप आंसर है, और ये जो इसका आंसर होगा ना, ये आपको डिस्कस करना पड़ेगा अपने साइंस टीचर से, ठीक है। सो ये आपको यहाँ पर डिस्कस करना पड़ेगा। तो मैं आपको एक बार क्वेश्चन बता देती हूँ, अगर साइंस आपकी फेवरेट है तो आप इस क्वेश्चन के आंसर्स पढ़ेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है।
चलिए, so children everywhere wonder about the world around them. जो बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, अपनी दुनिया में आसपास जो चीजें होती हैं उनके बारे में वंडर करते हैं कि ये चीज ऐसी क्यों है, स्काई ब्लू क्यों है, वाटर जो है वो ट्रांसपेरेंट क्यों है। तो ये सारी चीजें वो क्या करते हैं, एक्सप्लोर करते हैं। The question they ask are the beginning of scientific inquiry. जो साइंटिफिक इंक्वायरी मतलब यहाँ पर बोला जा रहा है कि बच्चे जो क्वेश्चन करते हैं कि सच में आसमान क्यों ब्लू है, तो इसके बारे में लोग रिसर्च करने लग जाते हैं कि आखिर ऐसा क्यों है, वाटर जो है ट्रांसपेरेंट क्यों, उसका रीजन क्या है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चंस उठते हैं ये कहीं ना कहीं जो साइंटिफिक डिस्कवरी होती है उसकी स्टार्टिंग होती है, ठीक है। Given below are some questions that children in India have asked Professor India have asked Professor Yash Pal and Doctor Rahul Pal as reported in their book Discovered Questions. ठीक है, इनकी जो बुक है Discovered Questions, इसमें उन्होंने कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो लिखे हैं कि ऑल ओवर इंडिया से जो बच्चों ने उनको क्वेश्चन पूछे हैं वो यहाँ पर उन्होंने बताए हुए हैं। अब क्वेश्चंस क्या है? पहला क्वेश्चन है what is DNA fingerprinting, what are its uses. जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है वो क्या है और इसके यूजेस क्या-क्या होते हैं। सेकंड है how do honey bees identify their own honeycombs. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि हनी बीज जो होती है उन्हें पता कैसे चलता है कि ये हमारा हनी कोम्ब है, ठीक है। Why does rain fall in drops, तो जो रेन है वो सिर्फ और सिर्फ ड्रॉप्स में क्यों फॉल करती है, ठीक है। और अब यहाँ पर आपको बोला गया है कि आप खुद आपके इन, इन चीजों के आंसर दे पाएंगे, ठीक है। तो एक बार मैंने आपके लिए आंसर्स लिख दिए हैं, तो आपको ये क्वेश्चंस डिस्कस करने हैं अपने साइंस टीचर से, बट मैं भी आपको एक बार बता देती हूँ। So DNA fingerprinting is a forensic technique used to identify individual by the characteristics of their DNA. It is used to parentage testing. It is used in the criminal investi-, investigation to identify a person or to place him at a scene of crime. ठीक है, ये, अ, बेसिकली क्या होता है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग कि जब भी जैसे होता है ना, कई बार आपने मूवीज में देखा होगा कि ये दोनों भाई हैं, इनका चेक कैसे किया जाए कि इनका डीएनए टेस्ट करा के कि ये उस पर्सन के फादर हैं, ये कैसे टेस्ट किया जाए डीएनए टेस्ट करा के। उसके अलावा ये जो डीएनए टेस्टिंग होती है बेसिकली दो पर्सन के डीएनए को टेस्ट करना कि हाँ वो सेम हेरिडिटी से बिलोंग करते हैं, या फिर जैसे मान लीजिए क्राइम सीन है, उस क्राइम सीन पर कोई पर्सन मौजूद था या नहीं, ये कैसे चेक करेंगे उसके अगर डीएनए वहां पर अवेलेबल है। ओके, तो ये होता है डीएनए फिंगरप्रिंट। ये बेसिकली एक फॉरेंसिक टेक्निक होती है, यानी जो क्राइम्स के बारे में जांच करने के लिए की जाती है। बेसिकली दो पर्सन के या दो डीएनए को मिलाकर देखना कि वो दोनों सेम पर्सन के हैं या नहीं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था कि हनी बीज को कैसे पता चलता है कि ये उन्हीं का हनी कोम्ब है। So honey bees have signalling chemicals, they leave trails for fellow honey bees so that they reach their honeycomb. ठीक है, सो हनी बीज के पास कुछ सिग्नलिंग केमिकल्स होते हैं, तो जब भी वो अपने हनी कोम्ब से दूर जाती हैं वहां पर कुछ केमिकल वो ट्रेल्स छोड़ के जाती हैं, जिससे वापस आते टाइम उनको और उनके जो फेलो हनी बीज हैं उनको रास्ता मिल जाए कि ये हमारा हनी कोम्ब है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा था कि जो रेन होती है वो सिर्फ ड्रॉप्स में ही क्यों होती है। So the only solid thing in the air are dust particles. So air में सिर्फ और सिर्फ एक ही सॉलिड चीज होती है, बाकी तो गैसेस होती हैं, वाटर वेपर्स होती हैं, लेकिन इकलौती सॉलिड चीज क्या होती है? Gas particles. Water vapour uses it as centre of attraction when it becomes too heavy. So water vapour क्या करती है? सेंटर ऑफ अट्रैक्शन की तरह यूज करती हैं, यानी ऐसे उस पर बाउंस हो जाती हैं, उस पर लटक जाती हैं उस डस्ट पार्टिकल पर, उस जब वो बहुत ज्यादा हैवी हो जाती हैं। Water vapour condenses on the dust particle as a drop and falls on earth. तो उस जो डस्ट पार्टिकल होता है उसके आसपास कंडेंस्ड हो जाती हैं और इसीलिए वो एक हैवी ड्रॉप की तरह जमीन पर गिरती हैं। तो अब आपके लिए एक क्वेश्चन है, वैसे तो साइंस का क्वेश्चन है, लेकिन आप मुझे इसी वीडियो के सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे, और वो क्वेश्चन ये है कि, कि ड्रॉप्स तो हमने समझ ली, लेकिन जो ओले पड़ते हैं यानी हेल्स जिनको बोला जाता है वो कैसे पड़ते हैं? आखिर क्या होता है कि वो जो ड्रॉप्स हैं वो ओलों में बदल जाती है यानी हेल्स में बदल जाती है, या आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। साथ ही आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी क्वेश्चन हो आपका इस चैप्टर से related the making of a scientist, मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और प्लीज चैनल को SCRIBE कर लो क्योंकि बहुत सारी वीडियोस हम आपके लिए लेकर आएंगे, लेकर आते रहेंगे, और कोई भी अपडेट आती है आपके एग्जाम से रिलेटेड तो भी वो आपको इसी चैनल पे मिलेगी। सो मेक श्योर आप चैनल को SCRIBE कर लें एंड वीडियो अगर अच्छी हो ना तो लाइक जरूर कर देना। Thank you so much.